भाईयो नमस्कार मैं अंकुस देवल आपके अपनी यूटूब चलन में फेज़ूप पेज लवकिसान में आप से इक स्वागत है भाईयो किस किसान भाईयो के सामने इस टेम पर आकर एक दिक्कात आती है कि उनका गन्ना रुकसा जाता है और गन्ने की लंबाई और मोटाई भी नहीं बढ़ती तो भाईयो आज मैं वीडियो गन्ने की लंबाई और मोटाई की बारे में बता रहा हूँ कि गणने की लंबाइ और मोटाई अच्छी तरिके से कैसे चले और रुका हुआ गणना कैसे अच्छी तरिके से गिरोफ करे तो भाईयो इस विडियो में लाट तक बने रहे हैं तो भाईयो आज मैं ऐसे प्रियोटर्ड के बारे बात कर रहा हूं जिसे डालने के बाद जिसे यूज करने के बाद आपके गन्ये की लंबाई 100% बढ़ेगी और मोटाई भी काफी अच्छी तरीके से ग्रोफ करके चलेगा गन्या और मोटाई अच्छी होगी और गन्ये में इम्मुनिटी पैदा होगी जिससे रोग प्रितिरो तक्षमता बढ गन्धे में कोई भी कीट यी रौग नहीं आता और गन्ध आपको आज पर बहुत फरक पड़ता है लंबाई और मोटाई इसलाभ पहत पर रुग गया आपने K Versus कि इस टैम लो आकर क्योंकि जीरो 238 में तो खास कर इतनी मेहनत करनी पड़ी किसान भाईयों को बहुत ज़्यादा तभी जाकर इस तना अच्छा गन्ना हुआ और इस टैम से बाद अगर आप उसकी अंदेखी कर देंगे और कुछ नहीं लगाएंगे तो भाईयों जो जरूर पूरी पोसक्तत में उनकी पूरती नहीं करेंगे तो गन्ने की लंबाई पर भी फरक पड़ता और मोटाई पर भी तो आज मैं ऐसी प्रोटर्ट के बारे में बात कर रहा हूं जिसे यूज करने के बाद आपका गन्ना लंबाई भी अच्छी तरिक्के से करेगा और पर भी तो आपको लोस होगा अगर आप इसका यूज करेंगे केल वोर का एरिस कंपनी केल वोर का तो इन सवी तत्तों की पूर्टी होगी और गन्ना काफी हाइट कर लेकर चलेगा और गन्ने की मोटाई बढ़ेगी और गन्ने की पैदावार बहुती सांदार होके चलेगी लेकिन भाईयो इसमें कुछ साफधानिया है उसने भी धिहान देखर चलें क्योंकि भाईयो कुछ किसान भाई कई बार इसका प्योग कर देते हैं तो ऐसा ना करें इसका प्योग पूरे गन्ने के फसल में दो बार करना चाहिए एक तो सुरुवाद की अवस्ता में और एक इस टेम जिनोंने इसका यूज दो बार कर लिया है वो तीसरी किलोग्राम इसकी मात्रा लेनी है एरिस के कैल वोर की 10 किलोग्राम पिरती एकड़ भाईयो इसकी साथ के लेना है आपको इसकी साथ लेना है फिपरोनिल 5% सिफों में फिपरोनिल 5% सिफों में लेना है और इसकी मात्रा लेनी है 500 ml पिरती एकड़ तीसरा लेना है भाईयो अपको थायो मैं थाग जाम 25% 2G from में वह लेना है बढ़ीओ 500 ग्राम पिरती एक्कड तीन चीज़े बताई भाईयो मैंने आपको इसा 400 ग्राम फिपरोनीर लेना है भाईयो मिलाकर आपस में आप खुड़ खुड़ डाल दें और अगर आप यूरिया लेना चाहते हो तो पांच किलोग्राम पिर्टी एकड़ का यूरिया लें और इसे डालने के बाद आप अपने गन्ये की सिचाई कर दें और इसका रिजल्ट भाईयो इतना सांदार आगा क कि आप भी कहोगे कि बहुत सांदार रिजल्ट आया दूसरी बात भाईयो अगर आपने अपने गन्ये केट में कोई कीट नासक इससे पहले 15-20 दिन पहले यूज किया है तो इन कीट नासकों कभ यूज ना करें क्योंकि खर्चा एश्ट्रा करने से कोई फायदा नहीं है क् उनका रिजल्ट भी 35-40 दिन का होता है तो वो किसान भाई जरत ध्यान से वीडियो देखें जिनोंने पहले यूज किया है वो अब यूज ना करें कि नासकों का और वो कैल और ही निखाले यूज कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और कुछ किसान भाईयोंने अगर पहले कै पर उसका साइड इफेक्ट पड़ते हैं तो इनका बार-बार यूज ना करें दूसरा आपने अगर इसका यूज ज्यादा मात्रा में कर लिया कैल वोर का तो कोई दिक्कत नहीं है जैसे दस किलोग्राम पिरती एकड़ आपने मात्त ली अगर इसकी मात्रा आप 12-13 किलोग अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सिया करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवार नमस्कार